नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सब? बढ़िया। स्वागत है आपका अपने परिवार study material for exam में। दोस्तों तो हम चल रहे थे हमारे एक मार्ग पे जिसका नाम था कक्षा 10th की science चल रही थी, अच्छी पढ़ रहे थे अपन, समझ में आ रहा था। चलो क्या पढ़ रहे थे हम? पहला चैप्टर पढ़ रहे थे जिसका नाम था मानव का स्वास्थ्य या भोजन, ठीक है। अब उसमें हम क्या पढ़ रहे थे? भोजन के बारे में पढ़ लिया, भोजन क्या है, पोषण क्या है, उसके बाद में संतुलित भोजन कैसा है, असंतुलित कैसा है, उसके बाद में हमने कुपोषण पढ़ा, कुपोषण 3 पढ़े थे, विटामिन कुपोषण हमने पढ़ लिया। आज हम बात करेंगे प्रोटीन कुपोषण की। किसकी बात करेंगे? प्रोटीन कुपोषण की। तो हाथों में पेन लेके और रजिस्टर लेके तैयार हो जाए और आ जाए, मुकाबला करते हैं हम science से, ठीक है, हमारा प्रिय सब्जेक्ट विज्ञान, ठीक है। तो हम बात करेंगे आज प्रोटीन कुपोषण, प्रोटीन कुपोषण की। अब डेफिनेशन या बात करें हम परिभाषा की तो आप सबको पता है, मैंने विटामिन कुपोषण की परिभाषा बताई या कुपोषण की परिभाषा बताई, वैसे की वैसे आप सबके समान है। चलो प्रोटीन कुपोषण की बात करें कैसे, प्रोटीन कुपोषण की बात करें कैसे, तो होता है कि हमारे शरीर में किसकी कमी? प्रोटीन कमी। कब तक? लंबे समय तक। हमारे शरीर में लंबे समय तक किसकी कमी? प्रोटीन की कमी। प्रोटीन की कमी होना, कमी होना क्या कहलाता है? प्रोटीन कुपोषण। सिंपल सी लैंग्वेज है, आपको याद होनी चाहिए, मेरे हिसाब से याद हो गई। प्रोटीन कुपोषण कहलाता है। आई बात समझ में? अरे इसको याद करने की कहाँ आवश्यकता है, याद हो गई आपको। चलो प्रोटीन कुपोषण। अब प्रोटीन कुपोषण होता है तो कौन कौन से रोग होते हैं या क्या समस्या हो सकती है, तो बात करें हम समस्या की तो प्रोटीन कुपोषण से दो रोग मैन्युअली आपको याद रखने हैं, कंपलसरी है और वो ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। कौन कौन से रोग होते हैं? एक होता है क्वासियो। अब नाम अजीब है लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, नाम को आप तोड़ के पढ़ो, तोड़ के क्वासियो कोर नाम है। देखो पहले पढ़ना है क्वासी, फिर ओवर कर देना है, फिर कोर कर देना है। सिंपल सा नाम है, अगर उसको पूरा पढ़े तो डिफिकल्ट पड़ता है क्वासियो कोर, लेकिन आपको कैसे पढ़ना है? क्वासी अलग पढ़ना है, ओवर पढ़ना है, कोर पढ़ना है, याद हो गया क्वासियो कोर। दूसरा रोग है मेरस्मस, ये दो रोग है, किसकी कमी से होते हैं? ये प्रोटीन की कमी से होते हैं। आई बात समझ में? चले आगे, ठोको लाइक अगर आ रहा है समझ में तो। अगर चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन मिल सके और गवर्नमेंट एग्जाम से जो भी अपडेट है सबसे पहले आपको मिले दोस्तों, ठीक है। और अपने सभी साथियों को शेयर जरूर करें। बात करते हैं हम सबसे पहले क्वाशियोरकोर रोग की बात कर लेते हैं। किसकी बात करते हैं? क्वाशियोरकोर रोग क्या है या इस कैसे होता है, इसके लक्षण क्या है, तो बात करें किस में होता है, तो ये होता है प्रोटीन की कमी से। जो भी रोग होते हैं ना वो बच्चों में होते हैं ज़्यादातर। कंपलसरी किस में होते हैं? बच्चों। अब बच्चे कौन से? जो 1 से 5 वर्ष के बच्चे ना, 1 से 5 वर्ष तक के बच्चे, उनमें क्या होता है? उनमें होता है क्वाशियोरकोर रोग। आ रही बात समझ में? अब ये होता है लेकिन लक्षण क्या है, तो बात कर लेते हैं इसके प्रभाव। बात करें इसके प्रभाव या लक्षण की, तो प्रभाव कौन कौन से, तो इसका पहला प्रभाव आपको बता दे दूं, सिंपल सा याद रखना। सबसे पहले प्रभाव होता है इसका पेट फूल जाता है, बच्चे का पेट फूल जाता है, पेट का फूल जाना, फूल जाना या पेट का मोटा हो जाना, कुछ भी कह सकते हो। मारवाड़ी में क्या है कि डेपो आएगो, तो वो समझ रहे हो, वो पेट फूल जाना उसको बोलते हैं। किसकी कमी से होता है? प्रोटीन की कमी से। वो रोग कौन सा होता है? क्वाशियोरकोर। इसका मतलब पहला लक्षण कौन सा है? पेट का फूल जाना। दूसरे लक्षण की बात करें अपन, अगर पेट का फूल जाना तो इसका मतलब आप सोच रहे हो कि रोटियां ज्यादा खाता है, सारे दिन चरता रहता है, नहीं, बिल्कुल उसको भूख कम लगती है। रियल में इसका उल्टा है। अगर पेट फूल गया इसको मतलब उसको भूख कम लगना। तो दूसरे लक्षण की बात करें, भूख कम लगना क्या है? भूख कम लगना है। किसका है लक्षण? यह है प्रभाव क्वाशियोरकोर रोग का, ठीक है। भूख कम लगती है इसलिए वो थोड़ा थोड़ा चिड़चिड़ा हो जाता है। चिड़चिड़ा समझते हो ना, जो भी पूछ ले अगर कैसे आ गए माँ तो खराब मत कर, वैसे उसको बोलते हैं चिड़चिड़ा। कुछ भी कहो उसका विपरीत जवाब देता है वो, इसका मतलब वो चिड़चिड़ापन ज्यादा हो जाता है, चिड़चिड़ापन हो जाता है, चिड़चिड़ापन होना। आई बात समझ में? और चौथे लक्षण की बात कर लें तो अगर उसकी त्वचा थोड़ी शुष्क और पीली हो जाती है। कैसी हो जाती है? एक तो शुष्क और पीली, प्लस बात करें त्वचा शुष्क हो जाती है, नॉर्मल नमी आ जाती है उसमें, और पीला कलर हो जाता है, और ब्लैक ब्लैक टाइप के या काले धब्बे उस पर लग जाते हैं। तो लिख सकते हो आप, काले धब्बे बन जाते हैं, बन जाना। आई बात समझ में? ये चार लक्षण आप याद रख लेना, किसकी? क्वाशियोरकोर की। आई बात समझ में? चलो नेक्स्ट आगे चलते हैं अपन। आगे हम बात कर लेते हैं अगले रोग की। अगला रोग कौन सा था? प्रोटीन की कमी से अगला रोग था मेरमस। कौन सा रोग था? मेरेस्मस। चलो बात करते हैं अगले रोग की, मेरेस्मस, ये से याद है ना, आ तो रहा ना समझ में? अगर लिखावट में समझ में नहीं आ रहा तो मेरी आवाज पे ध्यान दीजिए आप, ठीक है। मेरेस्मस रोग होता है बच्चों में ही। अब बच्चे कौन से? वो भी 1 वर्ष तक के बच्चे, 1 वर्ष का जितना भी टाबर है तक के बच्चों में, उन टाबरों में कौन सा रोग होने की संभावना है? मेरेस्मस, ठीक है। अब इसकी लक्षण की बात कर रहे हैं या प्रभाव की बात कर रहे हैं या लक्षण की बात करें, कैसे पता चलता है कि इसको मेरेस्मस हो गया है? बात करें प्रभाव की, ठीक है। तो आप याद रखना, एक तो बच्चा बिल्कुल दुर्बल दुर्बल हो जाता है। क्या हो जाता है? दुर्बल होना, या वो कमजोर पड़ जाता है, सूख कर एकदम कमजोर, शरीर उसका सूख कर क्या हो जाता है? कमजोर हो जाता है, ठीक है। ये किसकी बात करें? मेरेस्मस रोग के प्रभाव। दूसरी बात करें, आंखें उसकी हो जाती है क्रांतिहीन। अब सोच रहे होगे क्रांतिहीन नाम आ सुना हमने, आंखें क्रांतिहीन मतलब 1857 क्रांति में युद्ध लड़ने नहीं गया था। क्रांतिहीन का मतलब होता है आंखें अंदर धंस जाना। किसी को देखा होगा किसी बच्चे की आंखें अंदर धंस जाती है, कॉर्निया अंदर की तरफ धंस जाता है तो आंखें छोटी छोटी हो जाती है, तो इसको बोलते हैं आंखें अंदर धंस जाना। आंखें अंदर क्या कर जाती है? आंखें अंदर धंस जाती है। ये किसकी कमी से? मेरेस्मस कमी से। अब बात कर लें, चलो इसके दो ही काफी हैं आपको, तो ये बहुत लिख दो ना आराम से, नंबर आपको पूरे से पूरे मिल जाएंगे। अब बात कर लें, ये रोग तो हो जाता है, अगर नहीं होवे उसके लिए हमें क्या करें? कुछ तो करना पड़ेगा। तो प्रोटीन का सेवन करो, सिंपल सी बात है। क्या करें हम? प्रोटीन का सेवन। तो बात कर लें इसके उपाय की, कि पहले ही उपाय ऐसा कर लो कि ना तो क्वाशिकोर हो ना मेरेस्मस हो। आई बात समझ में? तो उपाय क्या है? तो एक नंबर उपाय, सबसे बड़ा उपाय और सबसे ज्यादा उपाय एक ही चीज है, एक ही उपाय है इसका, कि उपयुक्त मात्रा में, उपयुक्त मात्रा या आप कह सकते हो प्रचुर मात्रा, प्रचुर मात्रा में क्या करो, प्रचुर मात्रा में प्रोटीन का सेवन, प्रोटीन का सेवन करो। अब आप सोच रहे हो यार अब खाली प्रोटीन प्रोटीन का सेवन करो, प्रोटीन कौन सी है, क्या है, कहाँ से मिलेगी? सिंपल सा है यार, ऐसे हमारे भोज्य पदार्थ है उन्हीं से हमें प्रोटीन मिलती है। तो आप बोलोगे सर अब ये भी बता दो प्रोटीन कहाँ से मिलती है, बिल्कुल बता दें। तो बात करें हम प्रोटीन के स्रोत, प्रोटीन के स्रोतों की बात कर लेते हैं, प्रोटीन कहाँ से मिलता है, ठीक है। ये लाइन है उपयुक्त प्रचुर मात्रा में प्रोटीन का सेवन करेंगे, लेकिन कहाँ से करें, तो इन प्रोटीन के स्रोतों से। अब आप लोगों को ये स्रोत भी बता दूं, बता रहे ना, बस आप इंतजार करो। प्रोटीन के स्रोत कौन कौन से, तो सबसे उपयुक्त, सस्ता, सुंदर और टिकाऊ प्रोटीन स्रोत है दाल। गरीब की रोटी, सबसे प्रयुक्त प्रोटीन दाल। आराम से दाल ठोको, चेपो, किसी प्रकार का आपको प्रोटीन की कमी नहीं होगी। आई बात समझ में? एक नंबर दाल ले लें। दूसरा प्रोटीन सोयाबीन में बहुत प्रोटीन होता है, ठीक है। सोयाबीन की बात कर ले, सोयाबीन के अलावा मूंगफली में भी बहुत होता है, मूंगफली, ठीक है। और मूंगफली को बोलते हैं गरीब की बादाम। किसको बोलते हैं? मूंगफली को सर्वाधिक प्रोटीन होता है, ठीक है। और बात कर लें कि और प्रोटीन किस में मिलता है, दूध में मिलता है, हरी पत्तेदार सब्जियों में। एक बात बताता हूँ, ये हरी पत्तेदार सब्जियां ना, समथिंग समथिंग प्रत्येक पोषक तत्व इसमें होता है। इसमें खनिज लवण होता है, प्रोटीन इसमें होता है, विटामिन इसमें होता है। मतलब ज्यादा से ज्यादा है ना हरी पत्तेदार सब्जियां ना, उसमें सभी पोषक तत्व शामिल होते होते। बात कर ली हमने प्रोटीन की, आगे बात समझ में, चले आगे, वेरी गुड। चलो ये हुआ हमारा प्रोटीन कुपोषण या प्रोटीन की बात करें खत्म। अब एक चीज में एक दिमाग में और आ गई, एक छोटा सा क्वेश्चन है, बढ़िया अच्छे एग्जाम आता है राजस्थान में, BSTS level, Rajasthan police है, IAS RS, कहीं भी कॉम्पिटिशन एग्जाम पूछा जाता है। एक दो प्रोटीन के नाम बताता हूँ। एक प्रोटीन का नाम है कोलेजन, एक होता है कोलेजन, एक होता है रूबिस्को। कौन सा होता है? Rubisco protein. दो प्रोटीन के नाम बताता हूँ मैं आपको, याद रखना, कभी कभी पूछ लिया करता है 10th class के लिए, और वैसे नहीं पूछे तो आपके लिए बेसिक नॉलेज है, जनरल नॉलेज के लिए आपको ध्यान रखना है कभी भी कि ये प्रोटीन किस में पाया जाता है। एक में एक तो प्रोटीन है, दोनों प्रोटीन, एक प्रोटीन ऐसा है जो मनुष्य में, मनुष्य प्राणी या जीव में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है वो है। दूसरा प्रोटीन कौन सा है, एक तो मनुष्य की बात, दूसरा है कि पौधों में कौन सा पाया जाता है। तो कौन कौन से बता दूं तो सबसे याद रखना कोलेजन। ये कोलेजन है ना, ये तो पाया जाता है मनुष्यों में या मानव में, प्राणी में, कुछ भी लिख सो, प्राणी में सर्वाधिक, मैं सर्वाधिक शॉर्ट में लिख रहा हूं, है ना, ये सर्वाधिक समझ लेना, शॉर्ट में लिखूं, मानव में सर्वाधिक मात्रा में प्रयुक्त प्रोटीन, प्रयुक्त प्रोटीन के मानव शरीर में सबसे ज्यादा प्रोटीन कौन सा पाया जाता है? कोलेजन। बात करें पेड़ पौधों की, पेड़ पौधों की। तो पेड़ पौधों में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? Rubisco protein. पेड़ पौधों में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला डैश डैश, इसका मतलब ये प्रोटीन है। ऊपर वाली लाइन सिंपल सी इसे नीचे लिख दी मैंने, समझ रहे हो? बिल्कुल। ये रूबिस्को प्रोटीन दो याद आ गए आपको, इसके लिए मैंने आपको बता दिया। ये हमारी प्रोटीन की बात हो गई खत्म। चलो अब हम बात करते हैं आगे, आगे हम बात करते हैं किसकी? खनिज कुपोषण की। खनिज कुपोषण क्या है, परिभाषा लिखवाने की जरूरत है, याद हो गई आपको। हमारे शरीर में वही बात पहले वाली, हमारे शरीर में कहां तक, लंबे समय तक, और थोड़ा लिख दूं आप कहोगे सही नहीं लिख रहे, आप मेरी आवाज पे ध्यान दिया करो। हमारे शरीर में लंबे समय तक किसकी कमी? खनिज तत्वों की कमी होना। खनिज तत्वों की कमी होना क्या कहलाता है? खनिज कुपोषण। खनिज कुपोषण कहलाता है। आई बात समझ में? खनिज कुपोषण। अब खनिज पोषक तत्व कौन कौन से हैं, या कौन कौन से खनिज पोषक तत्वों की कमी से कौन कौन से हमारे शरीर में दुष्प्रभाव होते हैं, और किस पोषक पदार्थ से कौन सा खनिज पोषक मिलता है हमें, वो बात कर लेते हैं। तो एक मैं छोटी सी सारणी में आपको बिल्कुल समझा देता हूँ। ये परिभाषा तो आपने रट रखी होगी, दिमाग में फिट हो गई होगी। अब मैं कुछ महत्वपूर्ण पोषक तत्व है, ठीक है, तो मैं इधर लिख देता हूँ। एक तो सबसे पहले पोषक तत्व या खनिज तत्व लिख देता हूँ, सबसे अच्छा रहेगा खनिज तत्व। ये तो है खनिज तत्वों की बात कर लेते हैं इधर, ठीक है। इधर उनकी कमी से प्रभाव दुष्प्रभाव क्या है वो लिख देता हूं, और इधर लिख देता हूं उनके स्रोत के, हमें इनके स्रोत मतलब पोषक तत्व कहां से मिलते हैं। तो सबसे हम पहले बात करते हैं Fe की। किसकी बात करते हैं? Fe की। Fe को बोलते हैं लोहा। लोहा हमारे शरीर में अच्छा एक पोषक तत्व है। तो लोहे की कमी से प्रभाव क्या होता है? तो आप बिल्कुल सिंपल भाषा में याद रखना कि लोहा हमारे शरीर में रक्त ना रक्त, उसमें एक वर्णक है पदार्थ हीमोग्लोबिन, उसकी मात्रा को नियंत्रित या बढ़ाने का कार्य करता है या नियंत्रित समांतर लेवल पर चलाता है। अगर लोहे की कमी हो गई तो हीमोग्लोबिन का निर्माण नहीं होगा हमारे शरीर में, रक्त में, ठीक है। अगर हीमोग्लोबिन का निर्माण नहीं होगा तो होगा हमें एनीमिया रोग, जिससे हिंदी में कहता है रक्तहीनता। क्या कहते हैं? तो इससे एक रोग हो सकता है रक्तहीनता, जिसका दूसरा नाम है एनीमिया। क्या नाम है? एनीमिया हो सकता है। किसकी कमी से? Fe, लोहे की कमी से, ठीक है। अब लोहे की कमी ना हो, पहले ही जुगाड़ कर लें, तो हमें क्या करना चाहिए? ऐसे पोषक तत्व खाओ जिसे लोहा मिले और लोहे मिले हमारा हीमोग्लोबिन बराबर लेवल चले, ताकि हमें एनीमिया ना हो। तो कौन कौन से अच्छा स्रोत है? सबसे अच्छा स्रोत है पालक। ठोको नीरो को दाल में पालक, लोहे की कमी नहीं होगी, ठीक है। दूसरी बात करें, अच्छा स्रोत है उसका गुड़, ठीक है। फिर मांस मछली ले लो, मांस ले लो, मछली ले लो, और मैंने बता दिया हरी पत्तेदार सब्जियां, ये सब्जियां आप समझ जाना, सब्जियां किसकी? फेरस की, लोहे की। ये लोहे की बात खत्म। चले आगे, दूसरी हम बात कर लेते हैं कैल्शियम की। किसकी बात करते हैं? कैल्शियम, ठीक है। तो कैल्शियम की हमारे शरीर में अगर कमी हो गई तो क्या होगा? तो हमें एक तो दांत वे हड्डियां क्या होगी? दांत और हड्डियां क्या हो जाती? कमजोर हो जाती है। किसकी कमी से? हमारे शरीर में अगर कैल्शियम की कमी हो गई तो हमारे दांत और हड्डियां कमजोर हो जाती है। क्यों? क्योंकि दांत और हड्डियों का निर्माण कैल्शियम से ही होता है। आई बात समझ में? कैल्शियम के द्वारा अगर इसकी प्रचुर मात्रा में नहीं मिला हमें तो ये कमजोर हो जाएगी, दुर्बल पड़ जाएगी, हम शरीर थक जाएगा, ठीक है। तो क्या करें? तो हमें उपयुक्त मात्रा में कैल्शियम का सेवन करो। तो कहाँ से मिलता है कैल्शियम? अरे भाई कैल्शियम मिलता है अंडे से, अच्छा स्रोत है। दूसरा स्रोत, अंडा नहीं मिले तो दूध तो मिलता ही होगा। हमारे गाय भैंस बकरी घर में जो भी है, दूध पियो, अंडे खाओ, कैल्शियम मिलेगा उपयुक्त मात्रा में। और हरी पत्तेदार सब्जियां तो चलने दो, सभी पोषक तत्वों में हरी पत्तेदार सब्जियां चलने दो, सभी में होता है। चलो बात कर ली हमने किसकी? कैल्शियम की। अब हम बात कर लेते हैं अगली किसकी? आयोडीन की। अच्छा एक पोषक तत्व या खनिज तत्व है। चले, क्या नाम इसका? आयोडीन, ठीक है। अब आयोडीन की कमी हो गई अगर शरीर में तो क्या होगा? तो एक रोग हो सकता है जिसको बोलते हैं घेंगा।
क्या रोग बोलते हैं? घेंगा। और दूसरे घेंगा का दूसरा नाम है जिसका नाम है गलगंड, ठीक है। अब रोग है क्या चीज? अगर आयोडीन की कमी हो गई तो ये रोग हो जाएगा। कैसे पता चलेगा? हमारा गला छू जाएगा, घांटे पड़ जाएंगे, कुछ भी हम गिटे या अंदर ग्रहण करें नहीं हो सकता। पानी पियो गला दर्द करेगा, हम पानी ग्रहण नहीं कर सकते। भोजन करो गला दर्द करेगा, भोजन ग्रहण नहीं कर सकते। गला सूज के बड़ा भी हो जाएगा, घंटे पड़ जाएगी, उसको बोलते हैं गलगंड। तो इस रोग के बचाव के लिए क्या करें? उपयुक्त मात्रा में आयोडीन, आयोडीन युक्त नमक, इसका मतलब इसका स्रोत नमक, समुद्री भोजन। समुद्री भोजन अब कौन कौन से समझ गए होंगे? मछली, समुद्री भोजन, समुद्र में जो भी पेड़ पौधे हैं उनका सेवन, ठीक है। तो समुद्री भोजन हो गया, नमक हो गया, ये क्या है? ये आयोडीन के उपयुक्त स्रोत है। चलें आगे, चलो अगला स्रोत की बात करें जिसका नाम है सोडियम। क्या है? सोडियम। लो हम बात करते हैं सोडियम की, ठीक है। सोडियम की कमी से प्रभाव, तो याद रखो हमारे मांसपेशियां संकुचन नहीं करेगी, मांसपेशियां संकुचन नहीं करेगी। किसकी कमी हो गई अगर हमारे शरीर में? सोडियम की कमी। मांसपेशी संकुचन मतलब जो भी मांसपेशियां हैं संकुचन, वो कार्य करना बंद कर देगी। अगर संकुचन नहीं करेगी मांसपेशियां, तो जैसे सपोज इस हमारे हाथ में जो भी मांसपेशी अगर वो काम करना बंद कर दे तो क्या ये हमारा हाथ सुनसुना हो जाएगा। कभी बोलते हैं ना पैरालिसिस हो गया, तो वही उसके हाथ की मांसपेशियां काम करना बंद कर देती है, संकुचन नहीं कर पाती है, तो वो समस्या हो जाती है। तो इससे बचने के लिए क्या उपाय है कि हमें उपयुक्त मात्रा में सोडियम, तो सोडियम वह भी नमक से मिलता है, स्रोत अच्छा है। आयोडीन का जो आयोडीन की स्रोत है वही किसका स्रोत है? सोडियम का। नमक, समुद्री भोजन ठोको भोजन, और वही हरी पत्तेदार सब्जियां चलने दो सब में, हरी पत्तेदार सब्जियां, ये कुछ उपयुक्त है। और एक बात कर लेते हैं, एक छोटा सा और है जिसको बोलते हैं फास्फोरस। कौन सा है? फास्फोरस। ये मांसपेशी संकुचन में सहायक, एक नंबर चीज। और दूसरा चीज, ये दांत इस कैल्शियम के साथ मिलकर काम करता है। किसके साथ? कैल्शियम के साथ मिलकर कार्य करता है। कौन? फास्फोरस। स्रोत इसके लमसम सभी स्रोत हो सकते हैं। हरी पत्तेदार सब्जियां, फल फ्रूट है, नमक है, अंडे, मछली, दूध, पनीर, आप कुछ भी खाओ, सब का सेवन करने से किस फास्फोरस का मिलता है। आगे बात समझ में? तो ये है हमारे क्या है, खनिज पोषक तत्व। चलें, आ रहा बात समझ में? स्क्रीनशॉट लेना आराम से।
अब हम आगे बात करते हैं, हमारे चैप्टर का क्या नाम था? भोजन और मानव स्वास्थ्य। मतलब भोजन की तो हमने लमसिंग बात कर ली, अब थोड़ी मानव स्वास्थ्य की बात कर लें। तो हम आगे थोड़ी और बात कर लें एक बार जल की, कि हमारे शरीर में जल का क्या कुछ महत्व है कि नहीं है, या सुबह शाम ऐसे ही पीते रहो। तो जल का बहुत महत्व है। बात करें थोड़ी जल की, पूछ लिए बेसिक नॉलेज रखो आप। ये पृथ्वी के इस 71% भाग पर तो क्या है? जल, ओनली पानी पानी है, ठीक है। बाकी कितना बचा? 29%, इस पे है स्थल, ठीक है। अब जल में भी ये 71% अच्छा जल नहीं है, ये पूरा पूरा अशुद्ध जल है। तो कुछ तो होगा शुद्ध जल, बिल्कुल है, कुछ है समथिंग 2.8 आप 3% मान के चलो। 3% जल क्या है? ये शुद्ध जल है। क्या है? शुद्ध जल, मतलब पीने योग्य जल कितना परसेंट? ओनली 3% भाग पर शुद्ध जल है, ठीक है। तो हम बात कर रहे हैं शुद्ध जल की, तो शुद्ध जल की परिभाषा आपको लिखने की क्या आवश्यकता है? ऐसा जल जो पीने योग्य होगा, शुद्ध जल। अब हम डायरेक्ट बात कर रहे हैं जल के गुण या शुद्ध जल के गुण लिख लो आप। शुद्ध जल के गुण, पानी के गुण, ठीक है, पानी के लक्षण, जो भी बोलो आप अपनी मर्जी। गुण की बात करें तो पहला गुण कि जल कैसा होना चाहिए, तो हमारी आंखों से ऐसा जल जो जल के अंदर हम आंखों से देखें ना तो उसमें किसी प्रकार का कण दिखाई नहीं देना चाहिए, धुंधला हुआ एकदम साफ स्वच्छ जल होना चाहिए वो, मतलब आंखों से कोई कण न दिखे वो जल अच्छा होता है, एक नंबर चीज। अब आंखों से तो अच्छा मतलब कोई कण नहीं दिख रहा है सपोज, फिर भी उसमें कुछ अशुद्धियां है। दूसरा लक्षण लिख लें उसका, कैसे अशुद्धियां हैं लेकिन वो कहाँ से किसे, वो हमें सूक्ष्मदर्शी की सहायता से, सूक्ष्मदर्शी की सहायता से हम देख सकते हैं। इसका मतलब कुछ सूक्ष्म जीव है उसमें, इसका मतलब जीव है तो जीव नहीं रहना चाहिए, ये अच्छे गुण जल की मतलब लक्षण है। मतलब दूसरी विशेषता क्या लिखे कि जल में कोई सूक्ष्म जीव न हो, कोई सूक्ष्म जीव न हो, ये कौन सी दूसरी विशेषता। आगे हम बात कर ले हैं तीसरी की, तो तीसरी क्या, एक तो जल की पीएच का मान उपयुक्त होना चाहिए। पीएच का मान उपयुक्त मतलब जल की कुछ पीएच निर्धारित कर रखी है, तो कितनी शुद्ध जल की पीएच होती है? 7। एग्जाम में सीधा आपके एक नंबर का क्वेश्चन पूछा जा सकता है कभी भी कि शुद्ध जल या पीने योग्य जल की पीएच का मान कितना होता है? 7। चौथा लक्षण लिखें, शुद्ध जल कैसा होता है, तो जल में ऑक्सीजन उपयुक्त मात्रा में घुली होनी चाहिए। O2 का मतलब होता है ऑक्सीजन, ठीक है, ऑक्सीजन का उपयुक्त मात्रा में घुला, गुला होना, ये शुद्ध जल के लक्षण या लक्षण है। आ रही बात समझ में? चलो आगे हम बात कर लेते हैं कुछ कि शुद्ध जल हम पी तो रहे हैं, अब उसके कुछ लाभ तो होने चाहिए ना, एक नहीं है? तो क्या क्या लाभ है, तो बात कर लेते हैं हम लाभ की। अब हम बात कर लेते हैं कुछ जल के लाभ या शुद्ध जल के लाभों की बात कर लेते हैं। थोड़ा जल्दी चलें, क्लास लंबी हो जाएगी आपको, ठीक है ना। तो शुद्ध जल के लाभ क्या क्या है, तो एक तो हम बता दूं कंपलसरी हमें जल का कितना सेवन करना चाहिए, तो 8 या 10 गिलास, 8 या 10 गिलास रोजाना प्रतिदिन डेली आपको कंपलसरी पानी का सेवन करना चाहिए, पानी पीना चाहिए, ठीक है। लाभ की बात कर लें तो शुद्ध जल ग्रहण करने से क्या लाभ होता है, हमारे शरीर में जितने भी जहरीले पदार्थ हैं वो बाहर निकल जाते हैं। तो एक नंबर बात करते हैं कि शरीर से जहरीले पदार्थ का बाहर निकलना, मतलब जितने भी जहरीले पदार्थ हैं अगर शुद्ध जल ग्रहण करें रोजाना 8-10 गिलास, जितने भी रोग कारक है जो भी है सूक्ष्म जीव सब बाहर निकल जाएंगे। आई बात समझे, पसीने के रूप में या हमारे यूरिया पेशाब के रूप में बाहर निकल जाएंगे। ये बात, जहरीले पदार्थ बाहर निकल गए तो हमें रोग नहीं होगा, हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा, मतलब रोग मुक्त होता। तो दूसरा लाभ क्या है, शरीर रोग मुक्त होता है, शरीर रोग मुक्त होता है। आई बात समझ में। तीसरे की बात करें, रोग मुक्त होता है। रोग मुक्त मतलब किसी प्रकार का रोग नहीं होता है। अगर छोटा मोटा जो भी हो, अगर हो भी जाए रोग, तो उसके लिए हमारे शरीर में इम्यूनिटी बनाता है, प्रतिरक्षा बनाता है हमारे शरीर में, ताकि वो भी चला जाए। छोटा मोटा ताव बुखार आ जाए ना वो। तो बात करें हमारे शरीर में प्रतिरक्षा का निर्माण करता है, शरीर में प्रतिरक्षा का निर्माण करता है। अगर शुद्ध जल का सेवन करें तो प्रतिरक्षा का निर्माण करेगा, मतलब रोगों से लड़ने की क्षमता, उसको बोलते हैं प्रतिरक्षा, ठीक है। पहले क्लास में भी मैंने बता दिया। ये 3 नंबर हो गए। 4 नंबर अगर लाभ की बात कर लें, शरीर एकदम चुस्त, ऊर्जावान, वे ऊर्जावान एनर्जी रहेगी एकदम। शरीर क्या रहेगा, चुस्त, एकदम मजबूत, ऊर्जावान रहेगा शरीर, अच्छा अच्छा करेंगे अच्छा जल का सेवन। पांचवी विशेषता या पांचवें लाभ की बात कर लें जल की, तो वो क्या चीज है। <clears throat> पांचवे की बात करें तो अनावश्यक चर्बी का निर्माण नहीं होता है, अनावश्यक चर्बी का निर्माण नहीं होना, अनावश्यक चर्बी का हमारे शरीर में निर्माण नहीं होता है। ये 5 बहुत है लाभ। अब ये तो शुद्ध जल है। अब अगर बात करें दूषित जल, किसकी बात कर लें, दूषित जल, तो दूषित जल की परिभाषा लिखवाने की आवश्यकता कहाँ है? ऐसा जल pH का मान 7 नहीं हो, पीने योग्य नहीं हो, दूषित जल, सिंपल सी बात है। अब मैं कुछ प्रभाव लिखवा देता हूँ आपको कि दूषित जल पीने से कौन से प्रभाव होते हैं। दूषित जल के प्रभाव कौन कौन से होते हैं, क्या होते हैं? तो सीधी सी बात है, हमारे शरीर में जीवाणु एक नंबर चीज, दूसरी विषाणु, तीसरी प्रोटोजोआ, मैं कुछ सूक्ष्म जीव लिखवा रहा हूँ नाम, कृमि इत्यादि सूक्ष्म जीवों से रोग हो जाते हैं, रोग उत्पन्न हो जाते हैं, उत्पन्न हो। बस अगर दूषित जल का सेवन करो या तो जीवाणु, विषाणु, प्रोटोजोआ या कृमि से कुछ रोग हो जाएंगे। छोटी सी एक बात कर लेता हूँ, कौन कौन से रोग। तो रोग एक तो देखो जल, दूषित जल से हैजा होता है। एक बात करें पीलियो दूषित जल से हो जाता है। तीसरी बात कर ले हैं पेचिस दूषित जल से होता है। ठीक है, ये ऐसे कुछ रोग है जो किसके सेवन से होता है, दूषित जल का अगर सेवन करें तो ये रोग हो सकते हैं। चलो आज ये क्लास हमारी इतनी, आगे हम बात करेंगे अगले टॉपिक, वो हम अगली क्लास में बात करेंगे। कैसी लगी हमारी क्लास दोस्तों? अच्छी लगी तो दिल से लाइक करो, सब्सक्राइब करो और अपने सभी दोस्तों को, घनिष्ठ मित्रों को सभी ग्रुप में आप सेंड करो ताकि इस लॉकडाउन में सभी बच्चे 10th की सिलेबस आ चुका है और सब आराम से पढ़ सकते हैं। Thank you, जय हिंद।